प्यारे मित्रों जैश्यराम जैमत्या। दिमित्रो आज हम आपको बताएं कि बहुत से लोगे यह सोचते होंगे कि मौली बांधने का किवल धार्मिक कारण ही है। नहीं ऐसा बिलकुल नहीं है। इसके विशै में आध्यात्मिक कारण भी है, चेकिस्य की ये कारण भी है और मनों वैज्ञानिक द्रश्टी से भी मौली का अपना विधार है। पुराने बैद्य और घर के जो बड़े बुजुर्ग हुआ करते थे। हाथ में, कमर में, गले में और पैर के अंगूठे में मौली का धागा बान दिया करते थे। इससे क्या होता था, बलड पेसर, हार्ट अटैक, डायबेटीज और लकवा जैसी जो समस्याय थी, इनसे लाब प्राप्त हुआ करता था। और बच्चों को अक्सर कमर में आपने देखा होगा, कि जो छोटे बच्चे होते, उनके या तो काला धागा कमर में और या तो मौली बान दी जाती थी। क्योंकि छोटे बच्चे हैं, खाएंगे इधर उधर का, तो इनका पेट गाईजेशन में रहे, पेट इनका खराब न हो, इस कारण से वो धागा कमर में बांधा जाता था। इसका चिकिस्ट की भाव ये मैंने बताया आपको। अब आपको बताते हैं मनुब अग्यानिक भाव क्या है? पवित्र और सक्तिसाली बंधन होने का यह आइसास कराता है मनुब अग्यानिक कारण है ये। जानती होती है, मन पवित्रता, मन के अंदर पवित्रता बनी रहती है, व्यक्ति के मन और मस्तिक्स के अंदर बुरे विचार उत्पन नहीं होते हैं, और व्यक्ति जब मौली बांद करके कहीं से जा रहा होगा, तो वह किसी गलत रास्ते पर अर्थात उसको भटकाओं से बच काम भी मौली करती हैं कई मौके पर गलत व्यक्ती गलत लोगों के संगत में आ जाते हैं और मौली बांद रखीए तो गलत संगति में जाने से वी बसता है तो इसका मनोवज्यानिक कारण ये भी है मित्रों तो हमने आपको मौली के जो कारण बताए है संभवता आपको ससेच करें बात करें अन्य वीडियों के लिए हमारे चैनल को देखते रहें नए वीडियो प्राप्ट करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए दीजे लाशाब चैमातादी जाए मागंगे